नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आज फिर से इस यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर पहले भी बता दिया था कि हम technical analysis के ऊपर अगली वीडियो बनाएंगे, और जैसे कि मैंने आपको बताया था वैसे ही आज हम आपको बताएंगे technical analysis. आज हम करेंगे I R I S U S D T pair के ऊपर technical analysis. दोस्तों, इस वीडियो से आपको मैं कह सकता हूं कि बहुत ज़्यादा हद तक जो technical analysis है वो आ जाएगी। कम से कम आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरह से technical analysis हो सकती है। देखिए दोस्तों, ये तो पक्का है कि आप केवल एक वीडियो देखने से technical analysis अच्छे से तो नहीं कर पाएंगे, आपको इसके बारे में बहुत कुछ जानना पड़ता है। लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको technical analysis पूरी तरह से समझ में आ जाए। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको ऊपर ही ऊपर एक इंडिकेटर दिख रहा होगा, M A, moving average. Moving average indicator क्या होता है, मूविंग एवरेज इंडिकेटर के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ। मूविंग एवरेज जो आपको इंडिकेटर दिख रहा है यह मार्केट के मोमेंटम को बताता है, यानी कि एवरेज मोमेंटम मार्केट का क्या चल रहा है, मार्केट का एवरेज क्या चल रहा है, वह है मूविंग एवरेज इंडिकेटर। दोस्तों, इसको जैसे ही मैंने अप्लाई किया, न केवल इसी को बल्कि इसके अंदर जितने भी आपको इंडिकेटर्स दिख रहे हैं, देखिए लाइन के अंदर आप देख सकते हैं इतने सारे आपको इंडिकेटर्स दिख रहे हैं। उनमें सबसे पहले अगर हम बात करें एम ए की, तो एम ए आप देख सकते हैं इसमें तीन लाइनें हैं, बाकी सबके अंदर भी ऐसे तीन तीन लाइनें मिलेंगी। उन सभी लाइनों का क्या अर्थ होगा उन सभी के बारे में आपसे बात करूँगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आप देख सकते हैं एम ए को। तो एम ए के अंदर जो येलो लाइन आपको दिख रही है, ये येलो लाइन होती है हमारी जो हायर पॉइंट जो इसका होता है, यानी कि इसको हम कह सकते हैं कि ये एक वो लाइन है जो अगर सबसे ऊपर हो तो यानी कि मार्केट बुलिश ट्रेंड के अंदर है। दोस्तों, उसके बाद आप देख सकते हैं एक आपको पिंक कलर की लाइन दिख रही होगी। ये पिंक कलर की लाइन को हम मिडिल लाइन कहते हैं, या फिर जिसको हम कहते हैं कि ये बीच की लाइन है, ये एक एवरेज प्राइस होगा दोनों के बीच का, लोअर और हाई के बीच का। उसके बाद अगर लास्ट लाइन जो पर्पल लाइन है उसकी अगर मैं बात करूं तो ये लोअर लाइन होती है जो सबसे नीचे होती है। देखिए अभी दोस्तों मार्केट जैसे कि आप देख सकते हैं बियरिश ट्रेंड के अंदर है, और आप ये भी देख सकते हैं कि जो पर्पल लाइन है वो सबसे ऊपर जा चुकी है, जो पिंक लाइन है वो बीच में आ गई है, और येलो लाइन जो कि एक प्रॉफिट की लाइन होती है, हम कहते हायर जो होती है वो सबसे नीचे है। तो हम कह सकते हैं कि मार्केट एक बियरिश ट्रेंड के अंदर आ चुका है। दोस्तों, एक और एग्जांपल के लिए आप देख सकते हैं, आप पिछले की एनालिसिस के अंदर अगर आप ध्यान दें तो इस पूरी एनालिसिस में आप एक चीज़ ध्यान से देख पाएंगे कि जो येलो लाइन है, येलो लाइन यहाँ पर देखिए इस जगह पर येलो लाइन ऊपर हुई थी, तो मार्केट के अंदर भी देखिए एक ग्रीन कैंडल, ग्रीन कैंडल किस तरह से बनी थी और जिस तरह से नीचे आने लगी उसी तरह से बियरिश ट्रेंड है वो स्टार्ट हो गया था। दोस्तों, अगर मैं बात करूं इसकी पूरे ग्राफ की, आप पूरे ग्राफ के अंदर देख लीजिए, जहाँ जहाँ पर येलो लाइन ऊपर गई है वहाँ वहाँ पर इसका जो प्राइस है वह भी अप गया है। देखिए इस जगह पर भी आप देख सकते हैं येलो लाइन हमेशा पिंक लाइन से ऊपर रही है और पिंक लाइन से जब जब ऊपर रही है जब जब मार्केट में बुलिश ट्रेंड आया है। दोस्तों सेकंड जो इंडिकेटर है उसके बारे में अगर मैं बात करूँ तो सेकंड इंडिकेटर भी कोई कम इंडिकेटर नहीं है। दोस्तों सेकंड इंडिकेटर है ई एम ए इंडिकेटर। दोस्तों एम ए और ई एम ए में आप देख सकते हैं थोड़ा सा ही अंतर है। इन दोनों के अंदर क्या अंतर है, एम ए मूविंग एवरेज है, जबकि यह इस मूविंग एवरेज का एक ऐसा पार्ट है, यानी कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा एडवांस है इससे, एम ए से थोड़ा सा एडवांस ई एम ए है। ई एम ए में थोड़ा बहुत प्राइस का डिफरेंस आता है, बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा डिफरेंस आता है। इससे आपको एक्यूरेसी बहुत और ज़्यादा मिल जाती है। जो अपने ई एम ए के अंदर है वही एम ए के अंदर है, वही ई एम ए के अंदर होगा, बस ई एम ए की एक्यूरेसी एम ए से थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। दोस्तों अगर मैं थर्ड इंडिकेटर है जिसकी मैं अगर बात करूं तो दोस्तों इसको आप देख सकते हैं बी ओ डबल एल। दोस्तों ये इंडिकेटर बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है और मैं मानता हूं कि ये इंडिकेटर टॉप बेस्ट जो मेरे इंडिकेटर हैं उनके अंदर शामिल है। दोस्तों ये B O double L indicator क्या है, दोस्तों इसके अंदर आप देख सकते हैं बिल्कुल वही बात है, अपर येलो, मिडिल पिंक और लोअर पर्पल। दोस्तों इसके अंदर आप देखिए ध्यान से, इन तीनों के अंदर जब येलो लाइन है, येलो लाइन और पर्पल लाइन के बीच के अंदर ये पूरा ग्राफ भरा रहता है। इस पूरे ग्राफ के अंदर क्या होता है दोस्तों, जब जब ये जो हमारी कैंडल्स हैं, ये ग्रीन कैंडल्स, रेड कैंडल्स, जब ये येलो लाइन को टच करती हैं, येलो लाइन को पार कर जाती हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि मार्केट जो है वो बुलिश ट्रेंड के अंदर है। और देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये, ये ग्रीन कैंडल इसको टच भी कर गई, फिर भी मार्केट डाउन क्यों हुई। दोस्तों इसका आप बहुत ही अच्छा एग्जांपल देख सकते हैं कि जैसे ही इसने यहाँ पर टच किया, ये देखिए यहाँ पर टच किया है, उसके बाद आप देख सकते हैं इसके बाद वाली कैंडल, ठीक बाद वाली कैंडल इसके नीचे जाने लग गई। यहाँ पर आपको ये अंदाज़ा लग सकता है आराम से कि मार्केट बुलिश ट्रेंड के अंदर था लेकिन अब नहीं है। ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये इसको पार कर गया था और लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसके बाद दूसरी के बाद तीसरी कैंडल भी ढंग से पार नहीं कर पाई और यह बियरिश ट्रेंड इसने दिखाना शुरू कर दिया। इसको आप और ज़्यादा डीपली अगर देखेंगे तो इसको और ज़्यादा डीपली के लिए आप मोर के अंदर जाइएगा, यहाँ पर आपको फाइव मिनट का ऑप्शन भी मिल जाएगा। यहाँ पर आप ज़्यादा डीपली इसको देख पाएंगे, आपको पता लग जाएगा। ये देखिए यहाँ पर इसने टच किया और यहाँ पर ये डाउन होना शुरू हो गया था, आपको ये बहुत कुछ पता लग जाएगा। दोस्तों अगर आगे मैं बात करूँ वॉल्यूम के बारे में, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि किसी भी कॉइन की अगर वॉल्यूम बढ़ेगी, वॉल्यूम बढ़ेगी तो उसका प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। तो आप जहाँ जहाँ भी देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर रेड कैंडल है तो यहाँ पर वॉल्यूम भी कम हुई है, रेड आया है, और यहाँ पर ग्रीन कैंडल है तो यहाँ पर वॉल्यूम भी बढ़ी है तो ग्रीन आ गया। इसी तरह से अगर मैं बात करूं वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है किसी प्राइस को अपर और डाउन करने के अंदर। दोस्तों जो अगला इंडिकेटर है जिसका नाम है M A C D indicator. M A C D indicator क्या है इसके बारे में आपको बताता हूं दोस्तों। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है और सभी इंडिकेटर्स में सबसे best indicator M A C D indicator है। क्या है M A C D indicator? दोस्तों M A C D indicator कुछ इस तरह से काम करता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक लाइन है, नीचे ही नीचे, यह नीचे वाली लाइन को मैं गौर कीजिएगा, इस नीचे वाली लाइन के ऊपर, इस लाइन के ऊपर आप देख सकते हैं कि कुछ कैंडल्स ऊपर की तरफ हैं, कुछ कैंडल नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ ग्रीन, नीचे की तरफ रेड। इसके ये किस तरह से काम करती हैं दोस्तों? ये कुछ इस तरह से काम करती हैं। अगर येलो कैंडल अगर ऊपर की तरफ, ये बीच की जो लाइन है इस लाइन को हम जीरो लाइन कहते हैं, इस जीरो लाइन के ऊपर अगर कोई जो येलो लाइन है वो अगर पर्पल लाइन को, ये पिंक लाइन को क्रॉस कर जाती है नीचे की तरफ, तो इसका मतलब है मार्केट बियरिश ट्रेंड के अंदर आ चुका है। इस टाइम पर आपको ट्रेडिंग नहीं करनी चाहिए, आपको सेलिंग कर देनी चाहिए। और अगर आप देख सकते हैं, जहां भी आप देख सकते हैं येलो लाइन ने अगर नीचे से इसको क्रॉस किया है, यानी कि नीचे की तरफ से किया है, तो वापस रिवर्स शुरू हो जाता है। उसके बाद वापस से एक जो बुलिश ट्रेंड है वो स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं नीचे क्रॉस किया था तो बुलिश ट्रेंड स्टार्ट हो गया, ऊपर क्रॉस किया था बियरिश ट्रेंड स्टार्ट हो गया। इसी तरह से ये पूरे काम करता है M A C D. M A C D से आपको बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी मिल जाती है, जिसके कारण आप एक अच्छी खासी ट्रेडिंग कर सकते हैं। दोस्तों इस जगह पर आप देखिए, इसने यहाँ पर नीचे की तरफ इसको क्रॉस किया था और ऊपर की तरफ देखिए लगातार इसके अंदर जो प्रॉफिट है वो होने लग गया। ग्रीन कैंडल कितनी अच्छी बनी है। उसके बाद इसने यहाँ पर क्रॉस किया और क्रॉस करने के बाद देखिए यहाँ पर वापस बियरिश ट्रेंड स्टार्ट हो गया। दोस्तों इस तरह से M A C D indicator जो है वो काम करता है। दोस्तों M A C D indicator के बाद दो इंडिकेटर और बचते हैं, जिसमें से एक है आर एस आई इंडिकेटर. दोस्तों आर एस आई इंडिकेटर क्या होता है? देखिए दोस्तों जो M M A C D indicator है उसकी जो येलो लाइन है उसी की तरह R A R S I indicator है जो ये काम कर रहा है। ये क्या है दोस्तों, इसके अंदर कुछ ये होता है कि आप साइड के अंदर इसके ऊपर एक नंबर देख सकते हैं R S I six fifty four. दोस्तों ये इसकी रेंज होती है, ये वन से लेके हंड्रेड के बीच जो ये आर एस आई इंडिकेटर है ये काम करता है। इसकी आप रेंज देख सकते हैं फिफ्टी सिक्स अभी है करंट इसकी। तो दोस्तों इसके अंदर क्या होता है, अगर रेंज अगर रेंज फिफ्टी अगर रहती है, फिफ्टी के ऊपर अगर रहती है, फिफ्टी के ऊपर, तो इसका मतलब है कि मार्केट अभी न्यूट्रल है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ फिफ्टी से नीचे रहती है, यानी कि थर्टी से फिफ्टी के बीच रहती है, तो एक बियरिश ट्रेंड का हम कह सकते हैं कि एक बियरिश ट्रेंड है। और अगर यही मार्केट अगर यही मार्केट आपको तीस से नीचे अगर दिखाई देने लग जाए तो इसका मतलब है कि स्ट्रॉन्ग जो बियरिश है वो स्टार्ट हो चुकी है। और उसके बाद अगर मैं बात करूं, अगर यही आपको आर एस आई का जो इंडेक्स है यहीं पर आपको ये दिखने लग जाए अस्सी, या नब्बे, तो इसका मतलब है कि ये एक अच्छा टाइम है बाइंग करने के लिए, बुलिश ट्रेंड है और स्ट्रॉन्ग बुलिश है और इस टाइम पर आप बाय कर सकते हैं, एक अच्छी खासी ट्रेडिंग कर सकते हैं। दोस्तों अगली जो सबसे लास्ट इंडिकेटर है जिसका नाम है के डी जे इंडिकेटर, इसके बारे में बात करते हैं। के डी जे इंडिकेटर क्या है? के डी जे इंडिकेटर के अंदर जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक उसी तरह से येलो, पर्पल और पिंक लाइन काम कर रही हैं, लेकिन इसके अंदर कुछ इस तरह से होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर के की वैल्यू है, डी की वैल्यू है और जे की वैल्यू है। दोस्तों हमको के और डी की वैल्यू के ऊपर ध्यान देना है। यहाँ पर अगर के की वैल्यू अगर डी की वैल्यू से ज़्यादा हुई तो इसका मतलब है मार्केट अभी बुलिश है, यानी कि इस सिचुएशन के ऊपर बुलिश है। और आप पीछे की तरफ भी देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको उसके अंदर भी बता दिया था कि हम R S I M A C D इन दो इंडिकेटर्स को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानेंगे। M A C D indicator और बी ओ डबल एल जो इंडिकेटर है, इन दोनों इंडिकेटर्स को मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इन दोनों इंडिकेटर्स को आप ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। JAI Hind, जय भारत।